हेलो मेरे प्यारे साथियों, welcome to target study IQ. आज हमारा polity mcq क्लास फिफ्थ चल रहा है। कल हमने बात किया था अनुच्छेद भाग और अनुसूची की, और आज हम बात करेंगे सबसे महत्वपूर्ण सवाल मिक्स्ड क्वेश्चंस की। तो पहला प्रश्न है, समान कार्य के लिए समान वेतन, equal work and equal pay, किस प्रकार का अधिकार है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का अंग है डीपीएसपी का, directive principle of state policy. DPSP है हमारे आर्टिकल 36 से 51 में, और equal work and equal pay कौन से आर्टिकल में है? तो ये है आर्टिकल नंबर 39 पार्ट 3 में। यह कहता है कि सारे नागरिक चाहे पुरुष हो या महिलाएं समान हैं और उन्हें समान कार्य का समान पैसा मिलेगा। डीपीएसपी हमने कहां से लिया है? तो आयरलैंड से लिया है। अगला प्रश्न है, केंद्र शासित प्रदेश यूनियन टेरिटरी लक्षद्वीप के न्यायिक क्षेत्र जुडिशियल एरिया का कार्य कौन सा न्यायालय करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Kerala high court. तो लक्षद्वीप का न्यायिक कोर्ट कौन सा है? केरला हाई कोर्ट है। और इसी तरह बॉम्बे हाई कोर्ट का न्यायिक फैसला गोवा, दादर एंड नगर हवेली, दमन एंड दीव और महाराष्ट्र में है। कलकत्ता हाई कोर्ट का अंडमान एंड निकोबार आइलैंड और वेस्ट बंगाल में है। गुवाहाटी हाई कोर्ट का अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मिजोरम और नागालैंड में है। तीसरा प्रश्न पे चलते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या को कौन बदल सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कानून द्वारा संसद। तो भारत की संसद को कानून बनाने का अधिकार है। संसद कानून द्वारा जजों की संख्या को बदल सकती है। शुरुआत में सुप्रीम कोर्ट के जज कितने थे? तो टोटल जज हुआ करते थे 7, लेकिन अब वर्तमान में कितने हैं? तो 31 हैं। अगला प्रश्न है, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य करने के लिए व्यक्ति को उच्च न्यायालय में कम से कम कितने वर्ष तक का कार्य करना चाहिए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 10 वर्ष। सुप्रीम कोर्ट के जज बनने के लिए एक प्रमुख योग्यता चाहिए होती है कि व्यक्ति ने कम से कम 10 वर्ष तक किसी उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय का मतलब हाई कोर्ट में न्यायाधीश के रूप में काम करा होना चाहिए पूरे 10 साल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित धार्मिक समुदाय रिलीजियस कम्युनिटी पर विचार कीजिए। सिख, बौद्ध, जैन, फारसी, इनमें अल्पसंख्यक माइनॉरिटीज का दर्जा किसे मिला हुआ है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1 2 3 4।
अल्पसंख्यक होते क्या हैं? अल्पसंख्यक एक सांस्कृतिक, जातीय या नस्लीय समूह है जो कि कम होते हैं किसी प्रमुख समूह से। प्रमुख समूह कौन सा हो गया? हिंदू हो गया। तो अल्पसंख्यक सारे हैं सिख, बौद्ध, जैन और फारसी, सारे अल्पसंख्यक हैं हमारे भारत में। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं। स्वर्ण सिंह समिति कमेटी ने किसकी सलाह दी थी? तो उन्होंने सलाह दी थी फंडामेंटल ड्यूटीज की, मौलिक कर्तव्यों की। तो bharatiya sanvidhan में मौलिक कर्तव्यों को शामिल करना था, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। स्वर्ण सिंह को 1976 में संविधान को पढ़कर कुछ बदलाव करने को कहा गया था। स्वर्ण सिंह ने कुछ बेहतरीन सुझाव दिए थे जिसके लिए उन्हें पद्म विभूषण सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न है, bharatiya sanvidhan का कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ प्रेस की बात करता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आर्टिकल नंबर 19, अनुच्छेद 19 इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। जीवन के लोकतांत्रिक तरीके को बनाए रखने के लिए यह बहुत आवश्यक हो जाता है कि लोगों को अपनी भावनाएं बताने की आज़ादी हो। ऐसे में क्या होता है, जनसंचार तथा प्रेस एक ऐसा माध्यम है जो अपनी भूमिका निभाने के लिए स्वतंत्र होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद 19 आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। भारत एक कल्याणकारी राज्य है, वेलफेयर स्टेट है, यह कहाँ से पता लगा है? तो वेलफेयर स्टेट के बारे में कहाँ से पता चला है? तो नीति निर्देशक तत्वों के बारे में से पता चला है, DPSP directive principle of state policy से पता चला है। भारत एक कल्याणकारी राज्य है, यह पता लगता है नीति निर्देशक तत्वों से। आर्टिकल 38 बात करता है लोगों के कल्याण के लिए, तो आर्टिकल नंबर 38 किसके बारे में बात करता है? लोगों के वेलफेयर के बारे में बात करता है, कल्याण के बारे में बात करता है। नाइन्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन भारत के राष्ट्रपति की इच्छा तक ही अपने पद पर बना रह सकता है? तो वो होता है राज्यपाल, गवर्नर। हमारे राष्ट्रपति को निर्वाचित किया जाता है, लेकिन गवर्नर को राष्ट्रपति सिलेक्ट करता है। राष्ट्रपति गवर्नर को कभी भी हटा सकता है कार्यकाल से। अगला प्रश्न है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल का कार्यकाल कितना होता है? तो उसका कार्यकाल होता है छह वर्ष या पैंसठ साल की एज, जो भी पहले हो जाए। तो सीएजी या फिर आपके नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जो होते हैं उनको अपॉइंट कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं, प्रेसिडेंट करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन संसद पार्लियामेंट के दोनों सदनों में बोलने, अन्य कार्यवाही प्रोसीडिंग्स में भाग लेने का अधिकार रखता है, परंतु वोट डालने का नहीं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भारत के अटॉर्नी जनरल। तो भारत के अटॉर्नी जनरल कौन होते हैं? वो वरिष्ठ कानूनी सलाहकार होते हैं सरकार के। अभी पंद्रहवें अटॉर्नी जनरल हैं के के वेणुगोपाल। इन्हें सरकारी वकील भी कह सकते हैं सरकार का।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान की आठवीं अनुसूची में नहीं है? फारसी, संस्कृत, कश्मीरी या नेपाली? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, फारसी। तो आर्टिकल 344 पार्ट वन, तो 344 वन और 351 के तहत भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाएं हैं। तो 22 भाषाएं कौन सी हैं? तो ये आपकी 22 भाषाएं हैं। इसमें असमीज, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मेइती, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, संताली, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू हैं। तो ये 22 भाषाएं हैं, इसमें फारसी नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित संविधान का कौन सा भाग संशोधित नहीं किया जा सकता? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? न्यायिक समीक्षा, जुडिशियल रिव्यू। तो इसका मतलब होता है, जुडिशियल रिव्यू का क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब होता है कि अदालत एक सार्वजनिक निकाय द्वारा एक प्रशासनिक कार्रवाई की समीक्षा कर सकती है। तो न्यायिक समीक्षा का मतलब यह होता है। फोर्टीन्थ प्रश्न है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में न्याय, जस्टिस शब्द का उल्लेख व्यक्त करता है। तो ये क्या बताता है? तो जस्टिस का मतलब होता है प्रस्तावना के social, economic and political justice, मतलब कि आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय के बारे में बताता है जस्टिस। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना प्रियम्बल में निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नहीं लिखा गया है? तो कौन सा शब्द नहीं लिखा गया है? तो संघीय। हमारा भारत क्वासी फेडरल है, अर्ध संघीय है, लेकिन संघीय नहीं है। तो गाइज ये थे आज के टॉप 15 क्वेश्चंस। अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much and God bless you all.